जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे। NewsClick पर मेरे साथ।
बोल के लब आजाद है तेरे, बोल ज़बां अब तक तेरी है।
NewsClick की स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता को समर्थन दीजिए। इस लिंक पर क्लिक कीजिए, ज्वाइन पर क्लिक कीजिए और उसके बाद हमारी मेंबरशिप को ग्रहण कीजिए। आपके सामने तीन विकल्प हैं। नमस्कार, बोल के लब आजाद है तेरे, मैं Abhisar शर्मा। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, क्या मोदी सरकार कोरोना की संभावित तीसरी लहर के लिए तैयार है? इस वक्त यह सरकार सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म Twitter के साथ लड़ाई लड़ रही है। इस वक्त यह सरकार अपने ही नागरिकों को आतंकवाद की धाराओं में जेल में बंद कर रही है और दिल्ली हाई कोर्ट उनका पर्दाफाश कर रही है। किसका? इसी मोदी सरकार का। मगर कोरोना की तीसरी लहर के लिए इनकी क्या तैयारी, मैं आपसे जानना चाहता हूं। और आज जो खबर मैं आपके सामने लेकर आया ना दोस्तों, इससे पता चलता है कि यह सरकार अपने नागरिकों को लेकर, कम से कम कोरोना को लेकर किस तरह की आपराधिक लापरवाही दिखा रही है। सबसे पहले आपके सामने है Reuters की यह पड़ताल, और यह पड़ताल क्या कह रही है मैं आपको बताता हूं। यह पड़ताल एक एक करके आपकी स्क्रीन पर आएगी दोस्तों, गौर कीजिएगा। तेरह मई को स्वास्थ्य मंत्रालय ने घोषणा की थी कि वैक्सीन के दो डोजेस के बीच का अंतर अब 12 से 16 हफ्ते कर दिया गया है। यह अंतर, जैसा कि आप जानते हैं, पहले 6 से 8 हफ्ते था। आपकी स्क्रीन पर दोस्तों यह है प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो का वो बयान जिसमें लिखा हुआ है साफ तौर पर, gap between two doses of Covishield extended from 6 to 8 weeks to 12 to 16 weeks based on recommendation of Covid working group. सरकार यहां क्या कह रही है कि वैज्ञानिकों के सलाह पर हमने कोरोना के दो डोजेस के बीच का जो अंतर था, जो इससे पहले 6 से 8 हफ्ते था, अब उसे हमने बढ़ाकर 12 से 16 हफ्ते कर दिया है। सरकार का यह कहना था कि वैज्ञानिकों ने हमें ऐसी सलाह दी। Reuters अपनी इस पड़ताल में दोस्तों यह बता रहा है कि जिन वैज्ञानिकों से उन्होंने बात की, जो कि उस लिस्ट में थे, उन्होंने साफ तौर पर मना कर दिया। उन्होंने कहा कि हमने ऐसी कोई सिफारिश सरकार को नहीं दी थी। यानी कि इस सरकार के पास कोरोना के वैक्सीन्स की कमी थी और उस कमी के चलते उन्होंने देश को झूठ बोला। उन्होंने एक ऐसा कदम उठाया जिसके पीछे वैज्ञानिक सोच नहीं थी। उन्होंने एक ऐसा कदम उठाया जिसके जरिए वो देश की जनता की जान के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, उनके स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। और मैं आपको बतलाता हूं कैसे, क्योंकि जो पड़ताल की गई है उस पड़ताल में ये तमाम चीजें सामने उभर कर आई हैं। उन्होंने बात की है तमाम वैज्ञानिकों से।
आपके स्क्रीन पर दोस्तों, Reuters अपनी पड़ताल में यह कहता है, M.D. Gupte, a former director of the state-run National Institute of Epidemiology, said that the NTAGI had backed increasing the dosing intervals to 8 to 12 weeks, the gap advised by the WHO, but he added the group had no data concerning the effects of a gap beyond 12 weeks. M.D. Gupte ये क्या कह रहे हैं कि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कहा था कि हम दो कोरोना के डोजेस के बीच में जो अंतर है वो 12 हफ्ते तक तो बढ़ा सकते हैं, 8 से 12 हफ्ते बढ़ा सकते हैं, मगर 12 हफ्तों से आगे बढ़ाने का कोई की कोई जरूरत नहीं है, कोई औचित्य नहीं है। ये खुद एक वैज्ञानिक कह रहे हैं जो कि जुड़े हुए हैं उस संस्था से। आगे देखिए दोस्तों, NTAGI colleague Mathew Varghese, who said the group's recommendation was only for 8 to 12 weeks. यानी कि इस NTAGI के एक सदस्य थे जिनका नाम है Mathew Varghese, और उन्होंने कहा था कि हमने सिर्फ दो डोजेस के बीच में 8 से 12 हफ्ते के अंतराल की सिफारिश की थी, उससे ऊपर नहीं। तो मैं पूछना चाहता हूं स्वास्थ्य मंत्रालय से कि आपने ऐसा क्यों किया? सिर्फ इसलिए कि आपके पास वैक्सीन्स की कमी थी? आप वैज्ञानिकों की सलाह का पालन भी नहीं कर रहे थे। और फिर से मैं आपको दिखाना चाहता हूं केंद्र सरकार ने क्या जानकारी जारी की थी। आपके स्क्रीन पर फिर से केंद्र सरकार का वो आदेश जिसमें वो कह रहे हैं कि पहले वैक्सीनेशन के बीच डोज जो था अंतर था 6 से 8 हफ्ते, अब हमने उसे 12 से 16 हफ्ते कर दिया है। और उसमें उन्होंने बाकायदा कोविड वर्किंग ग्रुप की एक पूरी सूची जारी की है। कौन-कौन है उसमें आपके स्क्रीन पर? N.K. Arora, doctor Rakesh Agarwal, doctor Gagandeep Kang, doctor J.P. Muliyil, doctor Naveen Khanna, doctor Amulya Panda, doctor V G Somani. इस फहरिस्त में दो नामों पर गौर कीजिएगा, एक नाम है डॉक्टर N.K. Arora और दूसरा नाम है डॉक्टर J.P. Muliyil. N.K. Arora जो हैं वो हैं डायरेक्टर INCLEN ट्रस्ट और डॉक्टर J.P. Muliyil हैं retired professor Christian medical college Vellore. इनसे बात की Reuters ने और ये दोनों क्या कह रहे हैं मैं आपको बताता हूं दोस्तों। J.P. Muliyil, a member of the seven strong COVID working group, said there had been discussions within the NTAGI on increasing the vaccination dosage interval, but the body had not recommended 12 to 16 weeks. J.P. Muliyil यहां यह साफ तौर पर कह रहे हैं कि वैक्सीनेशन के बीच जो डोजेस हैं, जो अंतर है, उसे बढ़ाने पर विचार तो हुआ, मगर किसी ने यह बात नहीं की कि इसे 12 से 16 हफ्ते कर दिया जाए। और यही नहीं, दूसरा नाम जो कि मैंने आपको बताया N.K. Arora, जब उनसे इस बारे में सीधे तौर पर सवाल किया गया तो उन्होंने कोई टिप्पणी नहीं की।
यह क्या बतला रहा है? हमारे वैज्ञानिकों ने साफ तौर पर मना किया कि 12 से 16 हफ्ते का जो अंतर है वो न किया जाए, मगर बावजूद इसके इस सरकार ने ऐसा किया। इस सरकार ने इन वैज्ञानिकों के कंधे पर रखकर गोली चलाई है, देश की जनता के सामने गलत बयानी की है। आज मैं आपसे पूछ रहा हूं, क्या इस देश की जनता की जान की कोई कीमत नहीं है? हम्म? कोई कीमत नहीं है? क्योंकि मैं इस बात को बखूबी समझता हूं कि मोदी सरकार के मन में वैक्सीनेशन को लेकर कोई अहमियत नहीं है, और इसके मैं आपको दो तीन प्रमाण देना चाहूंगा। भारत सरकार ने दो वैक्सीनेशंस के ऑर्डर दिए इस साल की शुरुआत में, यानी कि जनवरी 2021। और क्या आप जानते हैं कि अमेरिका, ब्रिटेन जैसे बड़े-बड़े देश जो थे, उन्होंने पिछले साल मई जून में ही यह आदेश दे दिए थे। मगर भारत, जहां की आबादी 100 करोड़ से ज्यादा है, 130 करोड़ की आबादी है, और आज की तारीख में दूसरी लहर जो है कोरोना की, वहां पर इतने बुरे हालात हुए, भारत सरकार ने इसी साल की शुरुआत में दिया। और बात यहां नहीं रुकी दोस्तों, अप्रैल 8 को प्रधानमंत्री का एक बयान आया था जो मैंने आपको कई बार अपने कार्यक्रम में सुनाया। प्रधानमंत्री ने कहा था कि बगैर वैक्सीनेशन के, बगैर कोरोना के टीकों के हमने इस युद्ध को जीत लिया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जहन में कोरोना के वैक्सीन्स को लेकर इस कदर गंभीरता है, तो आप सोच सकते हैं वैक्सीन्स को लेकर ये लोग इसी तरह का रुख अपनाएंगे। और बात यहां नहीं रुकती, बार-बार ये लोग Ayushman Bharat की बात करते हैं। क्या आप जानते हैं कि इंडिया टुडे ने सूचना के अधिकार के अंतर्गत एक आरटीआई फाइल किया, राइट टू इंफॉर्मेशन, और उससे यह पता चला है कि Ayushman Bharat योजना का फायदा बहुत कम लोगों को हुआ है। पहले मैं आपको बताना चाहता हूं Ayushman Bharat योजना है क्या, आपकी स्क्रीन पर। Ayushman Bharat योजना 2018 में लगभग 50 करोड़ भारतीयों को यह सुनिश्चित करने में मदद करने के लिए शुरू की गई थी कि गरीबों को अच्छी गुणवत्ता और सस्ती स्वास्थ्य सेवा मिले। इस योजना के तहत एक लाभार्थी प्रति परिवार प्रति साल 5 लाख रुपए तक मुफ्त चिकित्सा लाभ प्राप्त कर सकेगा। आज मैं कुछ सवाल आपके सामने रखना चाहता हूं। पहला सवाल, क्या कोरोना महामारी में देश की जनता को Ayushman Bharat का लाभ मिला? दूसरा सवाल, आखिर कितने लोगों को इसका फायदा मिला? और मैं आपको बतलाना चाहूंगा दोस्तों, इंडिया टुडे के इस आरटीआई से सूचना के अधिकार के अंतर्गत जो उन्होंने जानकारी मांगी उससे यह पता चला है, यह आपके सामने आंकड़े हैं। गुजरात में एक भी व्यक्ति को फायदा नहीं हुआ, सिफर यानी जीरो। पंजाब में जीरो, बिहार में सिर्फ 19, उत्तर प्रदेश जैसी बड़े राज्य में सिर्फ 975 और झारखंड में 1419। यह हकीकत है Ayushman Bharat योजना की।
आप देख रहे हैं गुजरात जैसे राज्य में एक भी व्यक्ति को फायदा नहीं हुआ, और यह मेरी जानकारी नहीं है दोस्तों, यह जानकारी किसकी है? यह जानकारी है आरटीआई के अंतर्गत जो जानकारी आई है भारत सरकार से, खुद भारत सरकार यह बात कह रही है। यह देखिए आपके सामने, ये पूरी फहरिस्त देखिए, अलग-अलग राज्यों की फहरिस्त इस वक्त जो आपके स्क्रीन पर है, इसमें साफ तौर पर दिखाई दे रहा है कि कितने राज्यों को Ayushman Bharat का फायदा मिला। आपके सामने पूरे आंकड़े हैं और ये आंकड़े सरकारी आंकड़े हैं। और आप जानते हैं सबसे दुख की बात यह है, आप सब जानते हैं कि कोरोना की दूसरी लहर में देश की जनता को कितना नुकसान हुआ। हमारे आसपास हर किसी शख्स से जुड़ा कोई ना कोई आदमी कोरोना की बलि चढ़ गया। मगर क्या आप जानते हैं कि इस भारत सरकार के लिए फर्स्ट वेव और सेकंड वेव, कोरोना की पहली लहर और दूसरी लहर में कोई फर्क नहीं है। इसका प्रमाण चाहिए आपको आपकी स्क्रीन पर। आरटीआई के अंतर्गत सवाल क्या पूछा गया? How many corona patients were treated under the Ayushman Bharat scheme during the first wave of COVID? Please provide state wise breakup. सवाल पूछा गया कि कितने मरीजों का जो उपचार है वो Ayushman Bharat योजना के अंतर्गत किया गया। जवाब में क्या कहा गया आपके स्क्रीन पर? There is no official information regarding clear cut demarcation between first and second wave of COVID 19। हमारे पास ऐसी कोई जानकारी नहीं है जो फर्क बताए पहले लहर और दूसरे लहर के बीच में। और चाहे ये तमाम चेहरे हों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, amit shah, स्वास्थ्य मंत्री harsh vardhan, ये लोग तमाम लोग क्या कह रहे थे कि हमने दूसरी लहर का जबरदस्त मुकाबला किया, पहली लहर के मुकाबले दूसरी लहर में हम और भी ज्यादा सजग हुए। ऑक्सीजन टैंकर मिल नहीं रहे थे, बिस्तर लोगों को मिल नहीं रहे थे, दवाइयां लोगों को मिल नहीं रही थी, फिर भी दावा किया जा रहा था। मगर दावा क्या किया गया कि दूसरी लहर के लिए हम कहीं ज्यादा मुस्तैद थे, कहीं ज्यादा तैयारी थी। अब देखिए ना सरकार ने क्या कहा है आपकी स्क्रीन पर, फिर पढ़ के दिखाना चाहता हूं आपको। There is no official information regarding clear cut demarcation between first and second wave of COVID-19. आज मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं कि इस सरकार के जहन में अपने देश की जनता की कोई परवाह है या नहीं है। इस खबर को देखिए, जेपी नड्डा जो हैं आने वाले चुनावों के लिए चिंतन बैठक कर रहे हैं। मैं फिर आपसे पूछना चाहता हूं, क्या भारतीय जनता पार्टी सिर्फ और सिर्फ चुनाव लड़ने की एक मशीन है, उसके अलावा कुछ नहीं? आज जो दो खबरें मैंने आपको बताई, क्या खबर बताई दोस्तों? Reuters की खबर क्या बताती है? सरकार हमें झूठ बोलती है। सरकार क्या झूठ बोलती है कि वैज्ञानिक आधार पर हमने कोरोना के वैक्सीन्स के दो डोजेस के बीच का समय अंतर जो है वो बढ़ा दिया है, क्योंकि हमें वैज्ञानिकों ने सलाह दी थी। सरासर झूठ। और फिर आपने देखा Ayushman Bharat के अंतर्गत गुजरात जैसे राज्य में एक भी व्यक्ति को फायदा नहीं हुआ।
बिहार में कितने लोगों को फायदा हुआ आपके सामने आंकड़ा था। उत्तर प्रदेश में कितने लोगों को फायदा हुआ आपके सामने आंकड़ा था। पंजाब में भी एक भी व्यक्ति को फायदा नहीं हुआ। बताइए ना, ये लोग कब तक देश की जनता को इसी तरह से मूर्ख बनाते रहेंगे और सारा का सारा ध्यान जो है भड़काऊ मुद्दों की तरफ। और मैं आपको बताना चाहता हूं क्यों, क्योंकि अब इन्होंने Twitter के खिलाफ जंग छेड़ दी है। Twitter को अब तक धारा उनासी यानी कि 79, सेक्शन 79 के अंतर्गत पुलिस के पूछताछ या पुलिसिया कार्रवाई से सुरक्षा हासिल थी, अब उसे हटा दिया गया है। मैं आपको बताता हूं मामला क्या है, पढ़ के बताता हूं दोस्तों। आपके स्क्रीन पर दैनिक भास्कर की खबर है, Twitter को नियमों का पालन न करना पड़ा भारी, नए आईटी नियमों का पालन नहीं करना Twitter को भारी पड़ गया। न्यूज एजेंसी के मुताबिक भारत में अब Twitter ने कानूनी सुरक्षा का आधार गंवा दिया है। सरकार की ओर से 25 मई से लागू हुए आईटी नियमों को Twitter ने अब तक लागू नहीं किया है, जिसके बाद उसके खिलाफ यह एक्शन लिया गया है। अब इसकी वजह से होगा क्या, मैं आपको बताना चाहता हूं एक एक करके। पहला, जैसे कि मैंने आपको बताया, केंद्र सरकार की तरफ से सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को धारा उनासी के तहत सुरक्षा मुहैया कराई जाती है। यह प्रोटेक्शन Twitter को भी मिली हुई थी। यानी कि होता क्या है कि Twitter पर किसी ने कोई आपराधिक चीज डाल दी, अब इसमें Twitter की जिम्मेदारी नहीं है, क्योंकि Twitter हर यूजर पर नियंत्रण नहीं हासिल कर सकता। अब Twitter को वो सुरक्षा हासिल नहीं है। दूसरी बात, नए आईटी नियम के तहत सरकार ने कहा है कि सोशल मीडिया कंपनी एक महीने के अंदर मुख्य अनुपालन अधिकारी सीसीओ की नियुक्ति करे जो यूजर्स की शिकायत को सुलझाए। तीसरा, सरकार के फैसले के बाद Twitter अब अकेला अमेरिकी प्लेटफॉर्म है जिससे आईटी एक्ट की धारा 79 के तहत मिलने वाला यह कानूनी संरक्षण वापस ले लिया गया है, जबकि Google, Facebook, YouTube, WhatsApp, Instagram जैसे अन्य प्लेटफॉर्म्स के लिए अभी यह सुरक्षा हासिल है। हो क्या रहा है दोस्तों, Twitter से सरकार की एक लंबी लड़ाई चल रही है, क्योंकि आपको याद होगा जब भारतीय जनता पार्टी के प्रचार तंत्र ने गलत बयानी की थी, एक झूठी खबर फैलाई थी कि कांग्रेस के टूल किट के अंदर देश को बदनाम किया जा रहा है। बाद में पता चला कि संबित पात्रा ने या रमन सिंह ने जो जो जानकारी डाली थी वो सब गलत थी। Twitter ने उसे मैन्युपुलेटेड मीडिया बताया था। उसके बाद भारत सरकार ने कहा कि इसे हटाइए क्योंकि हमारे प्रवक्ताओं की बेइज्जती हो रही है। तभी से ये लोग Twitter के पीछे पड़ गए थे। अब मैं आपको बताता हूं दिक्कत और क्या पेश आ रही है। दिक्कत यह पेश आ रही है कि कल लोनी गाजियाबाद में उत्तर प्रदेश पुलिस ने एक एफआईआर दर्ज की।
एफआईआर में कई पत्रकारों के नाम हैं और Twitter का भी नाम है। घटना क्या थी मैं आपको बताता हूं। बहत्तर साल के एक बुजुर्ग की पिटाई होती है, यह उनकी तस्वीर है, उनकी पिटाई होती है और यह बुजुर्ग बयान देता है कि मुझ पर दबाव डाला गया था जय श्री राम का नारा डालने के लिए और मेरी दाढ़ी काट दी गई थी। वो वीडियो सबके सामने है, मगर उस वीडियो में कोई ऑडियो नहीं है। और दोस्तों उसी वक्त मेरे कान खड़े हो गए थे कि भाई ये बुजुर्ग ये दावा तो कर रहा है जय श्री राम के नारे उससे जबरदस्ती बुलवाए गए, मगर ऑडियो कहां है इस वीडियो का? हम्म? बाद में पता चला कि मारने वालों में से जो चार लोग मार रहे थे उनमें से एक प्रवेश गुज्जर था, मगर बाकी तीन मुसलमान थे। वजह जय श्री राम नहीं था, वजह यह था कि यह बुजुर्ग जो है यह ताबीज देता था और ताबीज देना किसी के लिए उल्टा पड़ गया, इसी वजह से उसकी दाढ़ी भी काट दी गई, जो नहीं की जानी चाहिए, क्योंकि आप एक बहत्तर साल के बुजुर्ग के साथ ये, ये बर्ताव नहीं कर सकते। हुआ क्या कि कई पत्रकारों ने उस जानकारी को डाल दिया Twitter पर। अब Twitter पर उत्तर प्रदेश पुलिस ने केस कर दिया। यह देखिए आपके सामने वो एफआईआर है। आज मैं उत्तर प्रदेश पुलिस से एक सवाल करना चाहता हूं। एक बात बताइए, आपकी स्क्रीन पर यह है सुलभ श्रीवास्तव। यह आदमी अपने मरने से दो दिन पहले एडीजी लॉ एंड ऑर्डर को एक खत लिखता है, जिसमें वो लिखता है कि मेरी जान को खतरा है, शराब माफिया मुझे कभी भी मार सकते हैं, मेरे पीछे पड़े हुए हैं, ये लोग लगातार मेरे पीछे पड़े थे। दो दिन बाद इसकी लाश मिलती है, बगैर उसकी पड़ताल किए उत्तर प्रदेश पुलिस यह कह देती है कि यह दुर्घटना की वजह से हुआ। यहां तक कि उसकी अपनी संस्था एबीपी न्यूज गंगा यह कह देती है कि उसकी मौत हुई दुर्घटना की वजह से। यह इसका प्रमाण है। आज मैं आपसे पूछना चाहता हूं यूपी पुलिस कि आपने जो मुस्तैदी Twitter को टारगेट करने के लिए या कुछ पत्रकारों को टारगेट करने के लिए दिखाई, वो मुस्तैदी आपने सुलभ श्रीवास्तव के मामले में क्यों नहीं दिखाई? सबसे पहली बात, आपने सुलभ को सुरक्षा क्यों नहीं दी? उसने शिकायत की थी, आपने क्या एक्शन लिया? और जब उसकी मौत हो गई तब आपकी पुलिस इस तरह से गैर जिम्मेदाराना बयान क्यों दे रही थी? मैं आपको बताता हूं उन पत्रकारों को क्यों टारगेट किया। उन पत्रकारों को इसलिए टारगेट नहीं किया कि उन्होंने लोनी गाजियाबाद मामले में कोई फर्जी खबर या फेक न्यूज डाली, नहीं, क्योंकि इनमें से अधिकतर लोग इस सरकार के आलोचक हैं। जी हां, इस सरकार की आलोचना करना एक गुनाह है। और कल दिल्ली हाईकोर्ट ने इनकी बखिया उधेड़ दी है दोस्तों। इन तीन चेहरों पर गौर कीजिए, देवांगना कलिता, नताशा नरवाल और आसिफ तन्हा इकबाल। इन तीनों को आतंकवाद की धाराओं के अंतर्गत जेल में बंद कर दिया गया था।
केंद्र सरकार ने जो यूएपीए की धाराएँ देवांगना कलिता, नताशा नरवाल और आसिफ तन्हा इकबाल पर लगाई, उस पर क्या कहा दिल्ली हाईकोर्ट ने आपकी स्क्रीन पर? पहली बात, मनमानी करने दी गई तो लोकतंत्र खतरे में पड़ सकता है। दोस्तों, इससे बड़ा और करारा तमाशा क्या हो सकता है कि अगर यह केंद्र सरकार मनमानी करती रही तो लोकतंत्र खतरे में पड़ जाएगा। आज मैं मोदी सरकार से पूछना चाहता हूं कि क्या आपके मन में लोकतंत्र के लिए, संविधान के लिए कोई इज्जत है? दिल्ली हाईकोर्ट आपको आईना दिखा रहा है। दूसरी बात क्या कही आपके स्क्रीन पर? हम ये कहने के लिए विवश हैं कि ऐसा लगता है कि असंतोष को दबाने की चिंता में और इस डर की से कि मामला हाथ से ना निकल जाए, सरकार ने संवैधानिक रूप से मिले विरोध का अधिकार और आतंकवादी गतिविधि के बीच अंतर की रेखा को धुंधला कर दिया है। ऐसा करने दिया जाता है तो इससे लोकतंत्र खतरे में पड़ जाएगा। और क्या सुनना चाहते हैं आप बताइए ना। मैंने इसलिए आपसे कहा, जुबैर या राणा अयूब या सबा, इन लोगों पर इसलिए एफआईआर दर्ज नहीं की गई है क्योंकि ये लोग फर्जी खबर फैला रहे हैं। नहीं, क्योंकि ये लोग इस सरकार के आलोचक हैं। Twitter पर उत्तर प्रदेश पुलिस ने इसलिए एफआईआर दर्ज नहीं की क्योंकि Twitter जो है वो फर्जी खबरें फैलाने में मदद कर रहा है। नहीं, सिर्फ इसलिए क्योंकि Twitter ने संबित पात्रा के झूठे ट्वीट को मैनिपुलेटेड मीडिया बताया था। हकीकत यह है, इसके अलावा कुछ नहीं। हकीकत यह भी है दोस्तों कि हम एक के बाद एक ये जो हरकतें कर रहे हैं, लगातार इस देश की जो संवैधानिक जड़ें हैं उसे खोद रहे हैं, इस देश की जो लोकतांत्रिक रीढ़ है उसे तोड़ रहे हैं। यह सरकार 2024 को हो सकता है चली जाए या 2029 तक चली जाए, मगर देश को इसकी कीमत अगले 50 सालों तक, अगले 20 सालों तक जो चुकानी पड़ेगी ना, उसकी आप और हम कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। मेरे इन शब्दों को याद रखिएगा। आप में से कुछ लोगों को बुरा लग रहा होगा, मगर आने वाले दिनों में इन शब्दों को याद रखिएगा। नमस्कार।